नमस्कार। बहुत से लोग कहते हैं कि सर हमें कोई सुनता नहीं, हम बहुत अच्छा बोलते हैं फिर भी हमें कोई सुनता नहीं, हम अच्छा बिहेवियर रखते हैं लेकिन कोई हमारे पास बैठता नहीं। लोग भी तरह तरह के क्वेश्चन करते हैं। यही क्वेश्चन अभी हाल ही में दो दिन पहले एक जने ने मुझसे फोन करके पूछा कि सर कोई मुझे, हर कोई, कोई भी मुझे इज्जत नहीं देता, मैं कितना ही अच्छा बोलता हूं, कितना ही बेटर नॉलेज है मेरे में, मेरे में अच्छे एटिकेट्स हैं, मेरे में अच्छी बोलने की कला है, all the things we have, I have, मतलब जो सारी चीजें एक अच्छे पर्सन में होनी चाहिए वो सारी चीजें मेरे में है, फिर भी लोग मुझे भाव नहीं देते, मुझे सुनते नहीं हैं, मेरे साथ बैठते नहीं हैं, मुझे इज्जत नहीं देते हैं। मैं क्या करूं सर? जब ये क्वेश्चन मेरे सामने आया तो मैंने सोचा कि यार वाकई में लोग ऐसी सिचुएशन से गुजरते हैं। तो लोगों के पास सब कुछ होता है, अच्छा व्यवहार होता है, अच्छा नॉलेज होता है, अच्छी बोलने की कला होती है और एक अच्छा स्पीकिंग पावर होता है, फिर भी लोग उनको सुनते नहीं, लोग उनको इज्जत नहीं देते। What is the reason behind this? और उसका रीजन क्या है पता है आपको? इसका उस, इसका रीजन है ना बहुत ही सिंपल, वेरी सिंपल रीजन है। आप कितने अच्छे एटिकेट क्यों नहीं है आपके अंदर, लोग आपको नहीं सुन रहे। ध्यान रखना, लोग आपको नहीं सुनेंगे, लोग आपको इज्जत नहीं देंगे, लोग आपके साथ नहीं बैठेंगे, लोग आपके साथ अच्छा व्यवहार बिहेवियर नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? ध्यान रखना, जब तक आप कुछ बनोगे नहीं ना, लोग आपको इज्जत नहीं देंगे, लोग आपको नहीं सुनेंगे, लोग आपके साथ अच्छा बिहेवियर नहीं करेंगे, लोग आपके साथ बैठना पसंद नहीं करेंगे, जब तक आप कुछ करके इस दुनिया को नहीं दिखाओगे, जब तक आप कुछ बनकर नहीं दिखाओगे। आपके पास कितनी अच्छी आदतें हैं, कितना ही अच्छा एटिकेट्स हैं, लोग आपको नहीं सुनेंगे। एक बात बताता हूं आपको, एक वही अच्छी बात, वही अच्छा नॉलेज आप रखते हो और आप सामने को किसी को बता रहे हो दस जनों को, तो वो आपकी बात पर ध्यान नहीं देगा। लेकिन कोई फेमस व्यक्ति, कोई अच्छा पद पर बैठा हुआ व्यक्ति वही बात उन दस लोगों के सामने करेगा ना, तो वह दस लोग ध्यान से सुनेंगे, केयरफुली सुनेंगे। क्यों?
क्योंकि वो कुछ बन गया है, वह इंसान फेमस हो गया है। दोनों में डिफरेंस ज्यादा नहीं है, दोनों के पास नॉलेज है, समझना है। मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं आपके सामने, एक फेमस व्यक्ति, एक साधारण व्यक्ति। साधारण व्यक्ति के पास में भी वही नॉलेज है, और मैं कहता हूं फेमस व्यक्ति से ज्यादा नॉलेज है। साधारण व्यक्ति भी वही बात कर रहा है नॉलेज के साथ में, लेकिन उसको कोई नहीं सुन रहा है। एक फेमस व्यक्ति कम नॉलेज के साथ में बात कर रहा है तो भी लोग उसकी बात सुनेंगे। क्यों? क्योंकि वो कुछ बन चुका है, वो कुछ पद पर बैठा हुआ है, तो लोग उसकी बात ज्यादा सुनेंगे। पंकज त्रिपाठी, जानते हो इनको आप? बिल्कुल लोअर लेवल से निकले ये, और आज बॉलीवुड में बड़ी बड़ी हस्तियां इनके साथ में काम करती। जब शुरुआत में ये बॉलीवुड में आए ना, कोई इनको भाव नहीं देता था। क्यों? क्यों? क्योंकि उस वक्त ये सिंपल मैन थे, और आज ये सेलिब्रिटी बन चुके हैं। आज हर कोई इनके साथ में सेल्फी लेना पसंद करता है। क्यों? उस वक्त क्यों नहीं लेना पसंद कर रहा था? क्योंकि उस वक्त इन्होंने कुछ करके नहीं दिखाया था। सेकंड एग्जांपल नवाजुद्दीन सिद्दीकी, देखिए आपके सामने, यह भी बिल्कुल लोअर लेवल से एक गरीब तबके से निकल कर आए और मुंबई की गलियों में इन्होंने धक्के खाए। उस वक्त इनको छोटे दो तीन मिनट पांच मिनट के रोल फिल्मों में मिलते थे, ये करते थे। टपोरी के रोल मिलते थे, सब्जी बेचने वाले के रोल मिलते थे और दुकान चलाने वाले रोल मिलते थे, ये करते थे। उस वक्त इनको कोई रेस्पेक्ट नहीं देता था, उस वक्त इनकी कोई बात नहीं सुनता था। क्यों? क्योंकि ये उस वक्त, उस वक्त कुछ नहीं थे, सिंपल मैन थे। और आज बड़े बड़े स्टार्स कहते हैं कि मैं नवाजुद्दीन सिद्दीकी के साथ में काम करना चाहता हूं, he is acting very well, वो मतलब एक्टिंग बहुत ही अच्छी करते हैं। तो ये एक्टिंग उस वक्त भी अच्छी कर रहे थे जब ये फेमस नहीं थे, लेकिन उस वक्त लोग इनको ध्यान नहीं दे रहे थे। क्यों? क्योंकि उस वक्त ये सिंपल मैन थे। इसलिए जीवन में ध्यान रखना, आप कितना ही अच्छा नॉलेज क्यों नहीं हो, कितना ही अच्छा आपके पास बिहेवियर क्यों नहीं हो, कितना ही अच्छी आप बात क्यों नहीं कर रहे हो, लोग तब तक आपके ऊपर ध्यान नहीं देंगे तब तक आप कुछ बनकर नहीं दिखाओगे, तब तक आप जब तक फेमस नहीं होंगे लोग आपकी बात नहीं सुनेंगे।